दोस्तों हम जब भी शौन्ट श्या इंश्टरी तेखते हैं तो जहातर वीडियो द्वारा बनाएगए ही देखने को मिलते हैं क्योंकि एाई के द्वारा बनाएगए वीडियो इस पर मिलियन से वियूस्ट आते हैं लेकिन क्या आपको पता है वीडियो दो में आपको कुछ भी ना करना पड़े सब कुछ AI कर दे यह आई आई के द्वारे ही आप वाइस रिकॉर्ड कर लें तो वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रेशन में मिल जाएगा इस वीडियो के बाद आप उसे जाकर देख सकते हैं हमें अपने क्रोम ब्राज़र में 11-lap website में आ जाना है यह website बहुत ही कमाल की website है इस website से आप कई पिरकार की बाइस जनरेट कर सकते हैं आप किसी की भी बाइस को किलोन करके यूज भी कर सकते हैं आप चाहें तो किसी बड़े सेलेवेटे की बाइस को भी कलोन करके AI की मतश्स स इस पर कीलिक करेंगे और हमार सामने एक पेज आजाएगा यहाँ से आप साइन अप कर देखा चाएगा यह सब्सक्राइब दिल्स प्लांस हैं लेकिन हम सब्सक्राइब करेंगे तो उसके लिए हमने नरयाट पर किलりक कर लेंगे Speech Synthesis में आ जाएंगे और यहाँ पर हम अपने उस स्क्रिप्ट को Paste कर देंगे जो भी हमने बना रखी यानि हम AI के द्वारा जो भी Vice Generate करना चाहते हैं उसे यहाँ पर Paste कर देंगे और Generate वाले उप्शन पर किलिक कर देंगे और कुछ इस सेक्रिप्ट में Vice Generate हो जाएगे आप यहाँ से Vice को Change करना चाहें तो यहाँ से Vice को Change भी कर सकते हैं अब यहाँ पर एक Other और Vice ले लेते हैं हम एक Female की वाइस को ले लेंगे और देखते हैं यहाँ पर क्या result आता है इंतेजार करने वालों को सिर्फ उतना मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं और जब हमारी वाइस जन्रेट हो जाएगी तो नीचे यहाँ किलिक करके उसे डाउनलोड कर लेंगे हम वाइस सेटिंग में आ जाएныхठ और इस वाले उप्शन पर किलिक करके हम अपने वाइस को एड़ेस्ट भी कर सकते हैं यानि वाइस को श्लो और फास्ट भी कर सकते हैं नीचे वाले उप्शन पर किलिक कर लेंगे और यहां पर आप नीचे वाले उप्शन पर किलिक करेंगे सेकंड वाले पर जिससे आप किसी वाइस को भी क्लोन कर सकते हैं यह कुछ प्लांस है अगर आप किसी की भी वाइस को क्लोन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहां पर प्लांस लेने पड़ेंगे अगर आप लेना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं किस प्रकार के प्लांस हैं तो दोस्तों अब आप अच अच्छी लगई वीडियो अच्छी लगई हो तो लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं आपको एको नेक्स्ट वीडियो में